दुनिया में कई सारे देश हैं जो कि Nuclear Fusion रिएक्टर्स पे काम कर रहे हैं, जिनको कि हम लोग Artificial Sun के नाम से भी जानते हैं। एक है यूके की कंट्री जिसने कि कुछ टाइम पहले एक Nuclear Fusion डिवाइस को तैयार किया था, जिसको कि उन्होंने जेईटी का नाम दिया था, और ये टाइम टू टाइम बड़े-बड़े रिकॉर्ड्स भी इसने स्थापित किए हैं। रिसेंटली अगर आपने देखा होगा तो इसके द्वारा जो टेम्परेचर को अचीव किया गया था वो ऑलमोस्ट 150 मिलियन डिग्री सेल्सियस का था, जो कि ऑलमोस्ट 10 टाइम्स हॉटर था than the sun's core itself. Also Asia का देश है साउथ कोरिया, जो कि अगेन काफ़ी लंबे टाइम से Artificial Sun जैसे रिएक्टर को बनाने के प्रयास में लगा हुआ है, और उसने भी 100 मिलियन डिग्री का जो यहाँ पे टेम्परेचर है उसको अचीव कर लिया है। लेकिन इन सभी में एक बड़ा ही जो पावरफुल Artificial Sun वाला रिएक्टर था वो हमारे पड़ोसी देश चाइना ने तैयार किया था, जिसमें कि उन्होंने ये भी कहा था कि हमने ऑलमोस्ट 7 मिनट्स तक उस पर्टिकुलर टेम्परेचर को सस्टेन भी हम लोग कर पाए हैं। लेकिन सबसे सरप्राइजिंग बात यह थी कि इन सभी देशों में ना भारत का नाम था और ना ही रशिया का नाम था। और अब आपके सामने वही खबर लेकर आए हैं कि इंडिया और रशिया ने अब ऐलान कर दिया है कि वह अब चाइना के Artificial Sun को पीछे छोड़ देंगे और दुनिया का जो सबसे ज़्यादा पावरफुल Nuclear Fusion का रिएक्टर है उसको डेवलप किया जाएगा। आप यहाँ पे देख पाएंगे खबर जो है आज मॉर्निंग में ही सामने आई है। India and Russia are in talks to develop the world's most powerful fusion reactor. समझेंगे इस पर्टिकुलर स्टेप को, ऑल्सो समझाऊंगा आपको कि फिजन और फ्यूजन में क्या डिफरेंस होता है एंड क्यों ये बहुत ही शानदार स्टेप हम लोग इसको समझ रहे हैं। आइए शुरू करते हैं दोस्तों मेरे साथ। मेरा नाम है अनिरुद्ध। यदि आप लोग हमें फॉलो करना चाहते हैं, हमारे लेक्चर्स के अपडेट्स को प्राप्त करना चाहते हैं, तो यहाँ पर दिए गए टेलीग्राम चैनल्स के माध्यम से ऐसा कर सकते हैं। आगे बढ़ने से पहले दोस्तों बताना चाहूँगा कि आप सभी के लिए हम लोग 2024 का जो करंट अफेयर्स कंपाइलेशन कोर्स है वो लेकर आ चुके हैं, जिसमें कि हम लोग आपके लिए पिछले साल 2023 जनवरी से लेकर अभी तक के जितने भी करंट अफेयर्स हैं उनको कवर करवाने वाले हैं। 24 से 25 लेक्चर्स में ये कवरेज करवाई जाएगी और ये कोर्स ऑफलाइन एवं ऑनलाइन दोनों ही मोड्स में अवेलेबल करवाया गया है। अगर आप दिल्ली में रहते हैं तो आप इस कोर्स को ऑफलाइन आकर के ज्वाइन कर सकते हैं। अगर आपके पास समय की कमी है, ट्रैवल नहीं कर सकते हैं, उस केस में आप इस कोर्स को ऑनलाइन भी ज्वाइन कर सकते हैं। ध्यान रखिएगा ये कोर्स आपको जो है 2024 के प्रीलिम्स के लिए इसको डिज़ाइन किया गया है। इसके अलावा अगर आप 2025 या 26 के upsc कोर्स की तैयारी करना चाहते हैं तो कंप्लीट फाउंडेशन प्रोग्राम आपके लिए Unacademy के ऑफलाइन सेंटर्स में करोलबाग में, मुखर्जी नगर में और प्रयागराज में उपलब्ध करवाया गया है। अगर आप इनमें से किसी भी सेंटर में जाकर के एनरोलमेंट करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको एक छोटा सा बिटली लिंक दिया हुआ है जिस पे जाकर के आपको क्लिक करना होगा, मेरा नाम चूज करना होगा और हमारी टीम आपको रीच आउट करेगी, जिससे कि आपका जो भी डाउट है वो क्लियर होगा और आपको अट्रैक्टिव डिस्काउंट्स भी अवेलेबल करवाए जाएंगे।
ऑल राइट, सबसे पहले समझ लीजिए कि Nuclear Fusion और फिजन दो अलग-अलग चीज़ें हैं। बेसिकली न्यूक्लियर एनर्जी जनरेट करने के दो अलग-अलग तरीके माने जाते हैं। फिजन में क्या होता है कि एक एटम होता है जो कि दो छोटे-छोटे एटम्स में टूटता है, और फ्यूजन में एग्जैक्टली उसका ऑपोजिट होता है कि दो छोटे एटम्स होते हैं या फिर दो हल्के एटम्स होते हैं जो कि कंबाइन होकर के एक बड़ा एटम क्रिएट करते हैं। ये तो हुई इसकी टेक्निकल लैंग्वेज, लेकिन अगर इसको हम एग्जाम्पल्स के माध्यम से समझने का प्रयास करें सो बेसिकली जो हमें सूर्य के अंदर देखने को मिलता है, हमें मालूम है कि सूर्य जो है it is a source of unlimited energy. जो हमें सूर्य के अंदर देखने को मिलता है वो दोस्तों फ्यूजन होता है, मतलब कि दो छोटे एटम्स मिलकर के एक बड़ा एटम क्रिएट करता है। लेकिन जो हमें न्यूक्लियर पावर रिएक्टर्स में देखने को मिलता है आमतौर पे वो फिजन होता है, मतलब कि एक एटम जो है वो दो छोटे-छोटे एटम्स में यहाँ पर टूटता है। नाउ India के पास वैसे तो कहने के लिए कई सारे न्यूक्लियर रिएक्टर्स देखने को मिलते हैं जिनकी आप यहाँ पे तस्वीर देख पाएंगे, लोकेशंस देख पाएंगे, लेकिन अभी तक India के जितने भी न्यूक्लियर पावर प्लांट्स हैं, न्यूक्लियर रिएक्टर्स हैं, उसमें से कोई भी फ्यूजन बेस्ड रिएक्टर नहीं है, वो सभी के सभी फिजन बेस्ड रिएक्टर्स ही हमें देखने को मिल जाते हैं। दिस टाइम अराउंड हमारा सबसे पुराना और सबसे पहला दोस्त जिसने कि हमें न्यूक्लियर एनर्जी में सबसे ज़्यादा मदद करी है, Russia ने हमें ऑफर किया है that we want to collaborate with India on two things. ये यहाँ पे स्टेटमेंट दिया गया है Russia की जो जानी मानी कंपनी रोसेटॉम है, जो कि वहाँ पे बेसिकली न्यूक्लियर एनर्जी के सारे मामलों को देखती है, उनके जो हेड हैं उनके द्वारा दो ऑफर्स किए गए हैं। We want to collaborate with India in research on controlled thermonuclear fusion and joint development of the transit potential of the northern sea route. Northern sea route वही वाला सी रूट है जो कि आर्कटिक से होकर गुजरता है और इसको लेकर भी कोलैबोरेट वो भारत के साथ करना चाहते हैं। इसके बारे में फिलहाल बात नहीं करेंगे, लेकिन हम लोग बात करने वाले हैं कंट्रोल्ड थर्मोन्यूक्लियर फ्यूजन के बारे में। Russia का ऑफर क्या है उसको समझने के पहले हमें यह समझना होगा कि आखिरकार ये कंट्रोल्ड थर्मोन्यूक्लियर फ्यूजन होती क्या है। देखिए, फ्यूजन हम लोग ऑलरेडी समझ चुके हैं कि फ्यूजन बेसिकली दो लाइट एटॉमिक न्यूक्लियाई जब मिलकर के एक सिंगल न्यूक्लियस क्रिएट करते हैं उसको हम लोग फ्यूजन बोलते हैं। थर्मोन्यूक्लियर फ्यूजन इसे इसलिए कहा जाता है because इस फ्यूजन के प्रोसेस में ये जो है बहुत ही हाई टेम्परेचर पे होता है और जब ये फ्यूजन का प्रोसेस खत्म हो जाता है तो भारी मात्रा में एनर्जी पैदा होती है। This is very very similar to जो हमें सन के अंदर देखने को मिलता है सन के अंदर प्रिसाइजली क्या देखने को मिलता है, हाइड्रोजन के दो छोटे-छोटे जो एटम्स होते हैं वो आकर के कंबाइन करते हैं और जब ये फ्यूज कर जाते हैं तब ये मिलकर के बनाते हैं एक बड़ा element, that is the element of helium. लेकिन साथ में ये बहुत सारी एनर्जी को भी प्रोड्यूस करते हैं। इसे कहा जाता है थर्मोन्यूक्लियर फ्यूजन। लेकिन सन के अंदर सबसे बड़ी प्रॉब्लम क्या है कि ये जो थर्मोन्यूक्लियर फ्यूजन है ये अनकंट्रोल्ड है, मतलब कि एनर्जी बनती जा रही है, बनती जा रही है, वो रुक नहीं रही है। हम ऐसी चीज़ धरती पर नहीं कर सकते हैं। अगर हम ऐसा करेंगे तो उससे जो है पूरा का पूरा जो आपका न्यूक्लियर एनर्जी है वो बन तो जाएगी, लेकिन आप उसका कभी इस्तेमाल नहीं कर पाएंगे। तो धरती पे हमें चाहिए something called as controlled nuclear fusion. क्यों? एक तो क्योंकि टेम्परेचर बहुत हाई है, आपको टेम्परेचर को कंट्रोल में करना है, और अगर आप उसे कंट्रोल नहीं करेंगे तो आप उस एनर्जी को कभी यूटिलाइज ही नहीं कर पाएंगे। और इसमें एक और मुद्दा आता है, that is the problem of confinement. जब आप इतने हाई टेम्परेचर को टच करते हैं, इतने हाई प्लाज्मा के टेम्परेचर तक पहुंच जाते हैं, तो you have to make sure कि जो आप मटेरियल्स जिसके थ्रू आप इतना टेम्परेचर अटेन कर पा रहे हैं वो आसपास किसी भी चीज़ के कांटेक्ट में ना आए। इस पूरे प्रोसेस को confinement based controlled thermonuclear fusion का बेसिकली रिएक्शन कहा जाता है। इस प्रोसेस को लेकर Russia भारत के साथ कोलैबोरेट करना चाहता है। Now Russia ने ये वाला जो अपना प्रोजेक्ट है कई साल पहले बनाना शुरू कर दिया था, जिसका नाम है M B I R, multipurpose fast neutron research reactor, जो कि Russia में फिलहाल अंडर कंस्ट्रक्शन है। लेकिन Russia ने अब बुलाया है कि हम चाहते हैं इंडियन साइंटिस्ट आएं, हमारे साथ मिलकर के इस प्रोजेक्ट के ऊपर रिसर्च करें, सो that हम लोग दुनिया का जो सबसे ज़्यादा बड़ा Nuclear Fusion reactor है उसको स्थापित करने में कामयाब हो सकें। ये क्यों बहुत बड़ा स्टेप है? देखिए, सबसे पहले तो Nuclear Fusion अपने आप में बहुत बड़ा स्टेप है, इसमें ईंधन कम लगता है। उसके बाद इसको इस्तेमाल, इसमें एनर्जी लाने के लिए आपको केवल ड्यूटेरियम चाहिए होता है जो कि हाइड्रोजन का आइसोटोप है। इसमें यूरेनियम, प्लूटोनियम, थोरियम नहीं चाहिए होते हैं, जो कि बड़ी मुश्किल से मिलते हैं और काफ़ी महंगे भी होते हैं। उसके बाद इसमें रेडियो एक्टिव वेस्ट नहीं निकलता, क्योंकि जो भी निकलता है हीलियम के एटम्स निकलते हैं, उनको ईजिली डिस्पोज ऑफ कर सकते हो। And the best part is, इसमें जो एनर्जी प्रोड्यूस होती है उसको ध्यान से सुनिए, a kilogram of fusion fuel contains about 10 million times as much energy जो कि आपको कोयले में या तेल में या फिर गैस में देखने को मिलती है। So clearly efficiency wise, wastage wise, हर तरीके से अगर आप देखेंगे तो फ्यूजन एक बहुत ही ज़्यादा कामयाब टेक्निक मानी जाती है। एंड इसमें भी अगर आप देखें तो सोने पे सुहागा बन जाता है, because Russia हमारे साथ कोलैबोरेट करना चाहता है। I think हम सभी जानते हैं कि Russia भारत का सबसे पुराना और इवन पहला दोस्त था जिसने कि हमें न्यूक्लियर एनर्जी में सहयोग करने में सामने आया था। India का जो लार्जेस्ट न्यूक्लियर पावर प्लांट है जो कि कुदनकुलम में लोकेटेड है, उसके मैक्सिमम जो रिएक्टर्स हैं वो Russia के ही मदद से बनाए गए हैं।
आज इसी बदौलत हम ये कह पाते हैं कि कुदनकुलम के बेसिस पर हम लोग एक साल में 47 मिलियन टन्स ऑफ CO2 को यहाँ पे बचाते हैं, उसका एमिशन हम लोग कम करते हैं। सो Russia की जो टेक्निक्स हैं, Russia की जो टेक्नोलॉजीज़ हैं, वो ट्राइड एंड टेस्टेड हैं, हमें मालूम है। एंड ऑब्वियसली ये हम जब स्टेप लेंगे तो इससे हमारा जो ओवरऑल एनवायरमेंटल टारगेट्स हैं वो भी पूरे होंगे। हमें 2050 तक नेट ज़ीरो का जो टारगेट है उसको भी पूरा करने में हम लोग एक बहुत बड़ी भूमिका निभा पाएंगे। So overall I think it's a very very positive step जो कि Russia के द्वारा यहाँ पे सामने रखा गया है। देखते हैं India क्या करेगा। Before I end the video बताना चाहूँगा कि इस Nuclear Fusion reactor को, जिसको Artificial Sun भी कहा जाता है, इसका टेक्निकल नेम दोस्तों टोकामैक है। और टोकामैक बेसिकली एक रशियन टर्म है जिसकी फुल फॉर्म आप यहाँ पे देख पाएंगे, toroidal chamber with magnetic coils हैं। और Russia के ही कुछ फिजिसिस्ट थे जिनका नाम था इगोर टैम एंड एंड्री साखारोव, इनके द्वारा इस टर्म को पहली बार कंसेप्चुअलाइज किया गया था। वीडियो कैसी लगी हमें डेफिनेटली बताएं कमेंट सेक्शन में। जाने से पहले बताना चाहूँगा दोस्तों, upsc प्रीलिम्स 2024 के लिए अगर आप तैयारी कर रहे हैं तो इस पॉडकास्ट को देखना मत भूलिएगा। इससे आपको काफ़ी सारे इनपुट्स मिल सकते हैं अपने प्रीलिम्स एग्जाम को अच्छे तरीके से क्रैक करने के लिए। Thank you so much for listening. Stay tuned and stay safe.